नमस्कार, शाम के सात बजने को है। देश के सबसे विश्वसनीय, सबसे भरोसेमंद और नंबर वन शो Shankhnaad में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चित्रा त्रिपाठी। अफगानिस्तान से जैसी तस्वीरें सामने आ रही हैं वैसी तस्वीरें दुनिया ने आज के पहले कभी नहीं देखी थी। पहले कभी नहीं देखा गया कि किसी देश के नागरिक अपना ही देश छोड़ने के लिए अपनी ही जान को दांव पर लगा दें। पहले कभी नहीं देखा गया कि हवाई जहाज की छत पर चढ़कर लोग भागने की कोशिश करें। पहले कभी नहीं देखा गया कि हवाई जहाज के पहियों से लिपटकर लोग भाग रहे हों। अफगानिस्तान से आई तस्वीरें दिलों को दरकाने वाली हैं। ये तस्वीरें परेशान भी करती हैं और हैरान भी करती हैं। इन तस्वीरों को देखकर सिर्फ यही कहा जा सकता है कि ऐसी दहशत देखी नहीं कभी।
Kabul में अपनी सांसों को अपनी पीठ पर लाद कर भागते हुए इंसानों की ये तस्वीरें सभ्यता के सारे शिलाखंडों को चकनाचूर कर देने वाली हैं। क्रूरता की कहानियां विस्तारित होती जा रही हैं। तालिबानियों ने अफगानियों की आत्मा निचोड़ दी है, उन्हीं के चेहरे पर मल दिया है उन्हीं का लहू, उन्हीं के सीने पर गाड़ दी है दहशत की कीलें। हर आदमी को शक है अपनी सांस के आखिरी हो जाने का। लोग भाग रहे हैं जिंदगी की गठरी उठाए हुए, बेबसी में, बेचारगी में, बदहवासी में, व्याकुलता में, बौखलाहट में भागे जा रहे हैं कि कहीं से कोई तो उम्मीद दिखे जो जिंदगी बचा ले। तो कहते होंगे लोग कि बोलने के लिए शब्दों की जरूरत होती है, भाषा की दरकार होती है, शब्दों के संस्कार की जरूरत होती है। लेकिन Kabul एयरपोर्ट पर हवाई जहाज से लिपटे इन मानुषों को देखिए, दर्द की पृथ्वी आपको पाताल में न खींच ले जाए तब कहिए। जिन्होंने देखी है उधड़ती हुई अपनी बेटियों की आबरू, जिन्होंने देखी है अपनी बहनों, पत्नियों और माओं को तालिबान के सामने हिचकियां लेते हुए, वो किसी भी हाल में भाग जाना चाहते हैं यहाँ से।
हवाई जहाज के भीतर जगह न मिली तो ना सही। इसी कड़ी में यह हादसा पेश आया। कुछ लोगों ने हवाई जहाज को छोड़ा ही नहीं, हवाई जहाज उड़ा और जमीन पर आ गिरे ये बदकिस्मत। हृदय पर हथौड़ों से चोट करती Kabul एयरपोर्ट की इन तस्वीरों में दर्द की सैकड़ों कथाएं हैं। इनमें चेहरे तो बदलते हैं, लेकिन चित्कार बिल्कुल वैसे ही रहती है। बारूद के बल पर अफगानिस्तान में अपने आतंक का झंडा लहरा देने वाले तालिबान ने जान बचाकर भागते हुए लोगों के शरीर में अपनी बंदूकों से निकला लोहा उतार दिया। एयरपोर्ट के गेट से लेकर रनवे तक खूनी कोहराम मचा। जिन्होंने ये मंजर देखा उनकी रगों में बहता हुआ लहू जम गया। दो पायों की दुनिया में ये कैसे शैतान घुस आए हैं।
This is the Afghanan area. You see in a video the Taliban members and some journalists come here for the uh, making the report of the T V, and all of their the Taliban members. This car and some other government car now captured by the Taliban soldiers. This is uh, Taliban and uh, group of Imarat Islami. Uh, this place is uh, uh, the Afghanan, uh, near to uh, presidential place. Near to the presidential place. I am Naveed Sultani making report for the Indian Today from this place. You see, this is Taliban.
Kabul को कफन में लपेट देने के लिए निकले अराजक तालिबानियों के सामने किसी की एक नहीं चली। अफगानिस्तान के नीति नियंता पहले ही अपनी रियाया को मौत के लिफाफे में लपेटकर भाग निकले, लेकिन तजाकिस्तान में उन्हें उतरने नहीं दिया गया। बताया गया कि राष्ट्रपति ashraf ghani ओमान में हैं, लेकिन वो जाएंगे अमेरिका। इधर कतर से लौटे तालिबानी कमांडर मुल्ला बिरादर तालिबान सरकार का प्रमुख बन गया है और राष्ट्रपति भवन तालिबानियों की अय्याशगाह।
و ټول افغانستان مسلمان ملت ته د دغه درنو فتحو مبارکي وایو، خصوصا د Kabul ښاریانو او اوسېدونکو ته.
او ورپسې خپلو مجاهدینو ته دا توصیه او وړاندیز کوو چې موږ تاسو دغه حال ته ورسېدو چې هغه هیڅ توقع د دې نه کېده چې په دغه رقم به موږ په افغانستان کې کامیابه کېږو، خو دا د الله پاک نصرت او مدد و چې الله پاک دغسې فتوحات او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته، نن ورځ زموږ تاسې پر لاس باندې راوستلې.
दुनिया देख रही है शांति के सीने में सुराख कर देने वाले शैतानों को और सोच रही है कि ऐसा क्या हुआ कि जिन अफगानी सेना को अमेरिका ने ट्रेनिंग दी वो धरी की धरी रह गई। ऐसा क्या हुआ कि अफगानी सेना ने इतनी आसानी से तालिबान के सामने सरेंडर कर दिया। एक मुल्क के मरने से पहले उसकी चेतना के मरने का अफसोस पूरी दुनिया मना रही है, लेकिन खामोशी से, बगैर कुछ कहे। दिल्ली से गीता मोहन के साथ नावेद, Kabul, आज तक।
Kabul एयरपोर्ट से आई तस्वीरें सबसे ज्यादा भयानक हैं। Kabul में तालिबानियों के कब्जे के बाद भगदड़ मच गई। लोग एयरपोर्ट की ओर भागने लगे। लोगों को लगने लगा कि किसी भी तरह से Kabul को छोड़कर भाग जाया जाए, लेकिन दहशत तब और ज्यादा मच गई जब Kabul एयरपोर्ट पर ही गोलीबारी हो गई। गोलीबारी के बाद तो हर दिल में दहशत कई गुना ज्यादा हो गई। चारों तरफ अफरा तफरी का माहौल, बदहवास लोगों से भरा पड़ा है Kabul.
आदमी की बस्ती में घुसे आदमखोरों से बचने के लिए, जिंदगी बचाने के लिए, तालिबानियों से बच के भाग जाने के लिए इससे ज्यादा कोई क्या कर सकता है। दुनिया के इतिहास में ये दृश्य दर्द बनकर दर्ज हो गए हैं। Kabul एयरपोर्ट पर एक विमान उड़ने की तैयारी में था। कुछ किस्मत वाले विमान के अंदर थे, कुछ बदकिस्मत विमान से चिपके हुए थे कि किसी भी तरह से यहां से निकल जाएं। विमान उड़ा और विमान का लोहा पकड़े हुए कुछ लोग आकाश में उड़ गए, इस बात से बेखबर कि यह उनकी आखिरी उड़ान है। इस उड़ान की ढलान उनकी मौत साबित होगी और वही हुआ। अपने आप में दुनिया ने ऐसी तस्वीरें पहले कभी नहीं देखी। पहले कभी नहीं देखा गया कि ट्रेन की छत की तरह प्लेन की छत पर लोग सवार हो गए हों।
पहले कभी नहीं देखा गया कि लोग मौत से इस कदर बदहवास हों कि प्लेन के पहियों को थाम कर खड़े हो गए हों कि ओ जाने वाले, हमें भी साथ लेते चलो, हम भी बच जाएंगे, हमारी भी आल औलादें हैं। रनवे पर भागते प्लेन के आगे दौड़ते ये लोग और प्लेन पर सवार हो जाने की कोशिशों में लगे ये लोग अपनी आंखों के सामने मौत देख रहे हैं। इसीलिए जिंदगी को जैसे भी बचा सकते हैं, बचाने की कोशिश में लगे हैं। ये भगदड़ इसलिए भी मची क्योंकि Kabul एयरपोर्ट को तालिबानियों ने जंग का मैदान बना दिया। गोलियों की तड़तड़ाहट को सुनिए, ये सहमा देने वाली आवाजें हैं। इस गोलीबारी में पांच लोगों ने दम तोड़ दिया। जान बचाने के लिए लोग अंधाधुंध एयरपोर्ट के भीतर भागे जा रहे हैं। इन्हें तालिबान से बचने का एक ही रास्ता नजर आ रहा है, वो रास्ता है विमानों के जरिए किसी तरह Kabul से भाग निकलने का। लिहाजा विमान में सवार होने की ये जद्दोजहद देखिए। Kabul एयरपोर्ट पर हालात अराजक हो गए। बीती शाम से पूरी रात लोगों के Kabul एयरपोर्ट आने का सिलसिला जारी रहा। लोग रात को रनवे पर ही सो गए और सुबह इस इंतजार में बैठे थे कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन इन्हें किसी तरह से यहां से निकाल लेंगे। उन्हें डर सता रहा था कि तालिबान इन्हें मार डालेगा। वैसे भी उसने Kabul में कर्फ्यू लागू कर दिया था और सड़कों पर उसके लड़ाके गोलियों की बौछार करते घूम रहे थे। ऐसे में इनके पास एक ही रास्ता था कि किसी भी तरह विमानों में सवार होकर तालिबानिस्तान से दूर निकल जाएं। Kabul की सारी सड़कें एयरपोर्ट की ओर जा रही थीं। दहशत में भाग रहे लोगों की गाड़ियों का एयरपोर्ट के बाहर भयंकर जाम लग गया। अफगानिस्तान की राजधानी में ट्रैफिक ठप हो गया। दहशत ने इनसे छीन लिया है आदमी होने का अभिमान। ये जिंदगी कैसी जिंदगी है, कोई निकाल क्यों नहीं देता इससे मौत का एहसास। दिल्ली में गीता मोहन के साथ नावेद, Kabul, आज तक।
Kabul की गलियां गर्दिश में हैं। गलियारों गलियों में तालिबानी क्रूरता है। शहरों की इमारतों पर कब्जा किया जा रहा है। सड़कों पर बंदूकबाज टहल रहे हैं। सरकारी संस्थानों को कब्जे में लिया जा रहा है। यहां तक कि अफगानिस्तान की संसद में भी तालिबानियों ने कब्जा जमा लिया है। अजीब सी अराजकता इस वक्त समूचे उस मुल्क में देखने को मिल रही है।
Kabul पर कब्जा होते ही तालिबान ने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है। चौक चौराहों पर हथियारबंद लड़ाकों की तैनाती है। सरकारी दफ्तरों पर तालिबानियों का राज है। आने जाने वाली गाड़ियां तालिबानियों की निगरानी से होकर गुजर रही हैं और हथियारों के जोर पर मीडिया संस्थानों की भी घेराबंदी कर दी गई है। आफत के इस आलम के बीच तालिबान ने कट्टर कानून को लागू करने की शुरुआत कर दी है। ये तस्वीर Kabul शहर के एक ब्यूटी पार्लर की है, जिसकी दीवार पर बनी महिला की तस्वीर को रंगा जा रहा है। तालिबानियों के कब्जे के बाद पूरे Kabul में डर का माहौल है, लोग सहमे हुए हैं और यही वजह है कि आतंक के साए के बीच वतन छोड़ने के लिए मारामारी मच गई है। एयरपोर्ट पर यह हाल है, सड़कों पर भी खौफ का मंजर है, लोग सहमे हुए हैं, घबराए हुए हैं।
This is the Afghanan area. You see in a video the Taliban members and some journalists come here for the uh, making the report of the T V, and all of their the Taliban members. This car and some other government car now captured by the Taliban soldier.
Kabul में मची अफरा तफरी की शुरुआत राष्ट्रपति गनी के देश छोड़ने के साथ हो गई थी, क्योंकि लोगों को पता चल चुका था कि अब अफगानिस्तान में उन्हें तालिबान के आतंक से बचाने वाला कोई नहीं बचा। तालिबानी लड़ाके Kabul शहर के चप्पे चप्पे पर निगरानी कर रहे हैं। जगह जगह पर तालिबानियों ने चेक पॉइंट बना दिए हैं, जिसके चलते तालिबानियों की नजर से बचकर कोई कहीं नहीं आ जा सकता। खौफ में डूबे लोग या तो Kabul छोड़ने के लिए एयरपोर्ट पर जंग लड़ रहे हैं और जो देश छोड़ नहीं सकते वो अपने घरों से नहीं निकल रहे हैं। Kabul की सत्ता पर तालिबान के काबिज होने के बाद दहशत का माहौल है। पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई ने अपनी बेटियों के वीडियो मैसेज में कहा है कि घर में ही रहना, बाहर मत निकलना।
Kabul عرض می‌دارم که من و فامیلم، دخترکان و اولادایم همینجا با همراه شما هستیم و آرزو داریم که مسائل کشور ما و پایتخت ما به خیر و فلاح و از طریق صلح و مذاکرات صلح.
दुनिया के साठ देश तालिबान से अपील कर रहे हैं कि जो लोग अफगानिस्तान छोड़कर जाना चाहते हैं उन्हें जाने दिया जाए, लेकिन सच ये है कि तालिबान की तानाशाही में ये इतना आसान नहीं। हालांकि सत्ता तक पहुंचने के बाद तालिबान के बोल बदले हुए हैं। अब वो लोगों से बेखौफ रहने की बात कह रहा है, कानून व्यवस्था की दुहाई दे रहा है, लेकिन सच ये है कि तालिबान की इन बातों का जमीनी हकीकत से कोई वास्ता नहीं है। पूरा का पूरा शहर तालिबान के शिकंजे में है और तमाम लोगों की जिंदगियों का फैसला हथियारबंद तालिबानियों के हाथ में है। दिल्ली में गीता मोहन के साथ नावेद, Kabul, आज तक।
और इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दें, अफगानिस्तान में भारत के लोगों को भी निकालने की कोशिशें जारी हैं। भारतीय वायुसेना का विमान C seventeen Globe Master Afghanistan पहुंच चुका है। ग्लोब मास्टर Kabul एयरपोर्ट से भारतीयों को लेकर वापस लौटेगा, लेकिन जो लोग भारत लौट आए हैं उन्होंने जो मौत का तांडव अपनी आंखों से देखा, उसकी पूरी कहानी उन्हीं की जुबानी से।
दिल में दहशत, आंखों में खौफ और जुबान पर जुल्म की दास्तां।
तालिबान कहने तो बाहर बाहर निकले निकलना बहुत मुश्किल है।
हम Kabul में रहते थे, Kabul में अब पाँच महीना हो गया है हम यहाँ नहीं है।
आपके साथ कौन कौन आया?
मेरे सभी फैमिली है हमारे साथ।
जब मैं तालिबान के फेस मेरे सामने आ जाता है, बिल्कुल डेंजर लोग मेरे सामने फेस आता है।
आतंक का चेहरा जब इंसान के सामने आता है तो उसका यही हाल होता है जो इस वक्त अफगानिस्तान के लोगों का है। मौत तालिबान बनकर अफगान लोगों के सिरों पर आ खड़ी हुई है। जान बचाने के लिए राजधानी Kabul में कोहराम मच गया है। और कोहराम मचे भी तो क्यों नहीं, क्योंकि जिन हुक्मरान को अफगान लोगों ने अपना भाग्य विधाता माना था वो तो खुद देश छोड़कर भाग खड़े हुए हैं। जिस सेना पर तालिबान से लोगों की सुरक्षा का जिम्मा था, उन्होंने खुद आतंक को सामने देख घुटने टेक दिए। ऐसे हालात में तमाम लोग अफगानिस्तान छोड़ने को तड़प रहे हैं, क्योंकि तालिबान के जिस डर और खौफ को दुनिया तस्वीरों के जरिए महसूस कर रही है। अफगान लोगों की जुबानी सुनिए कैसे तालिबान की आहट के साथ आतंक की आमद हो गई है।
Believe the world abandoned Afghanistan. <laughs> Our friends are going to get killed. They're going to kill us. Our women are not going to have any more rights. And that's all. I can talk another day.
यह उन मुसाफिरों का दर्द है जो रविवार को Kabul पर तालिबान के कब्जे के बाद जान बचाकर हिंदुस्तान पहुंचे थे। दिल्ली में विमान से उतरे हर शख्स के चेहरे पर डर के निशान थे। हर कोई फिक्रमंद था, हर किसी की आंखों में हथियार लहराते तालिबानियों का खौफ था।
तरह से तस्वीर हमने देख लिया था। एक महीने से जो ये वायलेंस, ये लड़ाई हुआ था, तो आज जो हम आपने महबूब वतन से हम निकला तो बहुत बुरा तस्वीर हमने देखा।
अफगानिस्तान में जिंदगी बचाने के लिए मची भगदड़ के बीच चिंता वहां फंसे हिंदुस्तानियों की भी है। Kabul से भारतीयों को निकालने के लिए एयर इंडिया के दो विमानों को स्टैंड बाय पर तैयार रखा गया था, लेकिन Kabul एयरपोर्ट पर गोलीबारी के बीच खबर आई कि अफगान एयर स्पेस को फिलहाल कमर्शियल फ्लाइट्स के लिए बंद कर दिया गया है।
ऐसे में फ्लाइट Kabul भेजने के प्लान को कैंसिल करना पड़ा है। Kabul की उड़ानें रद्द होने से वो अफगानी लोग भी चिंता में हैं जिनके परिवार तालिबान के कहर के बीच फंसे हुए हैं।
हमारा उधर बच्चे है, बीबी है, घर है, हम इधर ही रह गए हैं। काम की काम के बिजनेस की वजह से आया था हम इधर ही। हाँ, हम तो कल आया था, था कल आए थे वापस। हमारा इधर माल तो तैयार था, वो हम वापस जाते थे। अभी फ्लाइट कैंसिल हो गए, हम इधर ही रह गए।
इस बीच केंद्रीय मंत्री हरदीप पुरी ने कहा है कि भारत सरकार अफगानिस्तान में फंसे सिखों और हिंदुओं को भी निकालने का हर प्रयास करेगी।
विदेश मंत्रालय और बाकी लोग जो इसके लिए चिंता कर रहे हैं वो पूरा पूरी व्यवस्था करेंगे।
Kabul एयरपोर्ट पर लगातार हालात बिगड़ रहे हैं। जो लोग वहां फंसे हुए हैं वो अपनी जान बचाने की जंग लड़ रहे हैं और जो लोग किसी तरह निकल चुके हैं उनके दिल से भी तालिबान का डर अभी तक नहीं निकला है। दिल्ली में गीता मोहन के साथ आज तक ब्यूरो।
दुनिया ने ऐसी अराजकता कभी नहीं देखी जिस तरह की तस्वीरें निकलकर सामने आ रही हैं। Kabul में तालिबानी हुकूमत आने के बाद दुनिया भर में तीखी प्रतिक्रिया हुई है। भारत में राजनीतिक दलों ने अपनी राय जाहिर की है, सुनिए।
तालिबान का कब्जा करने के बाद अफगानिस्तान में इस वक्त अफरा तफरी मची हुई है। इस पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं के सी त्यागी जी। सर, जिस तरीके से अफरा तफरी मची हुई है Kabul एयरपोर्ट पर, भारत के लिहाज से आप इसको कैसे देखते हो?
देखिए, जब नाटो ने के सैनिकों ने वहां से जाने का फैसला किया था तो तभी तय हो गया था कि कुछ दुर्भाग्य दुर्घटनापूर्ण घटना होने वाली है। इतनी आसानी से अमेरिका अपने एरिया ऑफ ऑपरेशन को छोड़ता नहीं है। हमें वियतनाम का याद है नाइनटीन सेवेंटी फाइव का, हजारों सैनिकों के हत्या के बाद और कई अरब खरब डॉलर के नुकसान के बाद ही अमेरिका वहां से गया। और वही स्थिति कमोबेश अफगानिस्तान में हुई है, जहां पच्चीस तीस साल में कई लाख करोड़ डॉलर खराब हुए हैं, उसके बाद वो गए हैं। लेकिन इसमें ये पीसफुल ट्रांजिशन के जो प्रयास किए जा रहे हैं वहां पर, ये उसी का नतीजा है कि कोई ब्लड बाथ अब तक नहीं हुआ है। और एयरपोर्ट पे अफरा तफरी का जो दृश्य है, वहां अमेरिकन सोल्जर्स, अमेरिकन नागरिक, विदेशी जो अपने एम्बेसडर हैं और जो बड़े व्यवसायी हैं, उनका जमावड़ा लगा हुआ है एयरपोर्ट पे, और वो अपने अपने रेस्पेक्टिव नेशन को आना चाहते हैं।
और वहां से अफगान ओरिजिन के लोग विदेश न जाने पाए, उनको लड़ाकू और तालिबान रोकने में लगे हुए हैं। तो मुझे नहीं लगता कोई बहुत हिंसक घटना वहां पे एयरपोर्ट पर होगी, चूंकि यू एन ऑफिशियल्स और यू एन आर्मी के तीन हजार सैनिक भी वहां पर इस समय विद्यमान हैं। लेकिन भारत के लिए बहुत बड़ी चुनौती के रूप में तालिबान का राज कायम होना एक महत्वपूर्ण घटना होगी। इन्हीं के रहते अलकायदा, इन्हीं के रहते I S I S, actually ये इस्लामिस्ट फंडामेंटलिस्ट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका सरगना है। They want to govern the society through Islamic rules. कमोबेश वही अलकायदा का है, कमोबेश वही तालिबान का है।
तालिबान के कब्जे ने हिंदुस्तान की मुश्किलें बढ़ाकर रख दी हैं। अफगानिस्तान में भारत के करीब तीन बिलियन डॉलर के प्रोजेक्ट चल रहे हैं। सत्रह सौ से ज्यादा भारतीय प्रोफेशनल वहां पर काम कर रहे हैं। सवाल यह है कि अफगानिस्तान पर तालिबानी कब्जे के बाद क्या होगा इन प्रोजेक्ट्स का, कैसे लौट लौटेंगे अफगानिस्तान में फंसे हुए भारतीय। बहुत सारे सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब मिलना बाकी है।
Kabul पर तालिबान का कब्जा, अफगानिस्तान में तालिबान राज, भारत के सामने बड़ी चुनौती। Kabul की सड़कों पर अफरा तफरी है, बाजार में अफरा तफरी है, एयरपोर्ट पर तो मारामारी के हालात हैं। अफगानिस्तान में एक बार फिर तालिबान के कब्जे से कोहराम मचा है। सरकारी दफ्तरों पर तालिबानियों का कब्जा हो गया है।
You see in a video the Taliban members and some journalists come here for the uh, making the report of the T V, and all of theirs, the Taliban members, this car and some other government car now captured by the Taliban soldiers. This is uh, Taliban and uh, group of Imarat Islami. Uh, this place is uh, uh, the Afghanan, uh, near to uh, presidential place.
तालिबानी अब गाड़ियों को रोक रोक कर उनकी तलाशी ले रहे हैं।
जिन लोगों ने उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार एक के तालिबान के दौर को देखा है, उनके दिलों में दहशत बैठी हुई है। पूरी दुनिया की नजरें अफगानिस्तान पर टिकी हुई हैं। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस और जापान समेत साठ से ज्यादा देशों ने साझा बयान जारी किया है। इस बयान में कहा गया है कि जिन देशों के नागरिक अफगानिस्तान से जाना चाहते हैं उन्हें जाने दिया जाए। इस बीच भारत ने Kabul के लिए अपनी सारी उड़ानें टाल दी हैं। एमिरेट्स ने भी Kabul को जाने वाली सारी उड़ानें रोक दी हैं। उधर तालिबान ने अफगानिस्तान के लोगों से कहा है कि लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। साथ ही रात में नौ बजे के बाद बाहर ना निकलने की चेतावनी दी है।
तालिबान ने आज सुबह कहा कि वो औरतों की और महिलाओं की उनका मुकम्मल तौर पर एहतराम करेंगे, उन पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं होगी।
हमारे देश के लोगों को मेरा ये संदेश है कि उन्हें इस बात से डरना नहीं चाहिए कि इस्लामिक अमीरात के मुजाहिदीन शहर में आ चुके हैं। हम चाहते हैं कि किसी भी तरह की अराजकता से बचने के लिए लोग रात नौ बजे के बाद कम से कम एक या दो रातों के लिए बाहर न जाएं।
तालिबानी अफगानिस्तान के राष्ट्रपति भवन पर कब्जा जमा चुके हैं। सत्ता उनके कब्जे में आ चुकी है। अफगान के बदले हालात ने भारत की चिंताएं बढ़ा दी हैं। अफगानिस्तान में फंसे तमाम भारतीय तो लौट आए हैं, लेकिन अभी भी भारत के तमाम लोग वहां फंसे हुए हैं। Kabul के गुरुद्वारे में तीन सौ बीस लोगों ने शरण ले रखी है। इनमें दो सौ सत्तर सिख हैं और पचास हिंदू हैं। तालिबान के स्थानीय नेताओं ने गुरुद्वारे में इनसे मुलाकात की और इनकी सुरक्षा का भरोसा दिलाया है।
अफगानिस्तान में तालिबान के आने के बाद जो हमारे सिख भाई गजनी में थे, जलालाबाद में थे, वो सब लोगों ने Kabul गुरुद्वारे में शरण ले रखी है। इसमें कुल तीन सौ बीस लोग हैं, जिनमें से पचास हिंदू परिवार हैं, बाकी सिख हैं। ये सब महफूज हैं। अभी कुछ पल पहले ही वहां के लोकल तालिबान लीडर्स हैं, उन्होंने गुरुद्वारे को विजिट किया, हमारे प्रधान जी के साथ बैठकर चर्चा की और उनको ये आश्वासन दिलाया कि आपको घबराने की जरूरत नहीं, आपकी सुरक्षा की हम जिम्मेवारी लेते हैं।
वो उनको उनको वो विदेश मंत्रालय और बाकी लोग जो इसके लिए चिंता कर रहे हैं वो पूरा पूरी व्यवस्था करेंगे।
जो लोग अफगानिस्तान से हिंदुस्तान लौट आए हैं वो बता रहे हैं कि वहां हालात कितने खराब हो चुके हैं।
Our friends are going to get killed. They're going to kill us. Our women are not going to have any more rights. And that's all. I can talk another day.
यूं तो अफगानिस्तान से हिंदुस्तान की दोस्ती बहुत पुरानी है, लेकिन दो हज़ार एक में अफगानिस्तान की सत्ता से तालिबान के बेदखल होने के बाद भारत ने अफगानिस्तान के विकास के लिए खजाना खोल दिया। भारत ने अफगानिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए तीन सौ करोड़ डॉलर का इन्वेस्टमेंट किया है। अफगानिस्तान के चौंतीस प्रांतों में हिंदुस्तान के चार सौ से ज्यादा प्रोजेक्ट चल रहे हैं। भारत ने Kabul जिले में शतूत बांध के निर्माण के लिए एक समझौता किया है। पिछले साल नवंबर में जिनेवा सम्मेलन में भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने अफगानिस्तान में भारत की मदद से करीब सौ कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की शुरुआत का ऐलान किया था। इन सभी प्रोजेक्ट्स पर करीब छह सौ करोड़ रुपए खर्च किए जाने थे। भारत के करीब बाईस सौ लोग अलग अलग प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं। इनकी सुरक्षा भी अब भारत की चिंता का कारण है।
पूरी तरीके से उस पर चिंतित है, सही अच्छी कार्रवाई हमारे देश और सरकार के द्वारा की जाए।
अफगानिस्तान में भारत की तमाम परियोजनाएं फंसी हैं, तो अफगानिस्तान में सैकड़ों भारतीय भी फंसे हैं। सवाल यह है कि भारत के प्रति तालिबान का रुख क्या होगा और तालिबान के प्रति भारत का रुख क्या होगा। हालांकि तालिबान ने अफगानिस्तान में भारतीय सहयोग का धन्यवाद किया है, लेकिन सैन्य विकल्प के इस्तेमाल को लेकर चेतावनी भी दी है। Kabul में नावेद के साथ आज तक ब्यूरो।
अफगानिस्तान पर तालिबानी कब्जे से पूरी दुनिया सकते में है, लेकिन पाकिस्तान खुशियां मना रहा है। पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान ने तो यहां तक कह दिया है कि अफगानिस्तान की गुलामी की जंजीरें टूट गई हैं। तालिबान और पाकिस्तान के इस जुगलबंदी से भारत के सामने चुनौतियों का अंबार लग गया है। हम आपको दिखाते हैं भारत के सामने टॉप टेन मुश्किलें, दस बड़ी मुश्किलें कौन कौन सी है, एक एक करके जरा उन मुश्किलों के बारे में जानिए और इसको समझने की कोशिश कीजिए। पाकिस्तान का तालिबान को सीधा समर्थन और पहले से भी तालिबान को लगातार पाकिस्तान समर्थन करता रहा है और इसके जरिए यकीनन इस बात को आप समझ सकते हैं कि खुद प्रधानमंत्री पाकिस्तान के इमरान खान अगर ये कहते हैं कि गुलामी की बेड़ियों को, जंजीरों को तालिबान ने तोड़ा है, तो जरा सोचिए दौड़ते बिलखते अपनी जान के लिए भागते हुए लोगों के ऊपर क्या गुजर रही होगी। लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और तालिबान को उसका पूरा समर्थन। तालिबान का पाकिस्तान के प्रति झुकाव और यकीनन इस स्थिति में हिंदुस्तान के लिए चुनौतियां और ज्यादा बढ़ जाती हैं, क्योंकि पाक प्रायोजित आतंकवाद लगातार हिंदुस्तान में किस तरह से आगे बढ़ता रहा है और अब तालिबान का समर्थन मिलने के बाद स्थितियां और ज्यादा विकराल हो सकती हैं। तालिबान को चीन का भी समर्थन, ये सबसे महत्वपूर्ण है। देखिए, चीन जैसा एक ताकतवर मुल्क भी आकर तालिबान के समर्थन में खड़ा हो गया है और वो तालिबान के इस कदम का welcome करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो पाकिस्तान, चीन, तालिबान, ये तीन पड़ोसी मुल्क किस तरह से हिंदुस्तान के लिए परेशानी बढ़ाने वाले हैं, इसको आप आराम से समझ सकते हैं। अफगानिस्तानी जमीन से आतंकी खतरा अब और ज्यादा बढ़ेगा। यकीनन पाकिस्तान अपने मंसूबों को अंजाम देने की कोशिश करेगा और उसमें अफगानिस्तान की जमीन का इस्तेमाल करेगा। कश्मीर में गड़बड़ी की आशंका, क्योंकि तालिबान की जिस तरह की मानसिकता रही है, पाकिस्तान उसको सपोर्ट करता रहा है और उसके जरिए कश्मीर के हालात को जो सुधर रहे हैं लगातार, उसको बिगाड़ने की कोशिश की जाएगी।
कश्मीर में आतंकी गतिविधि बढ़ने का खतरा, तीन सौ सत्तर अनुच्छेद खत्म होने के बाद आपको बता दें विकास की नई राह तय कर रहा है कश्मीर, लेकिन वहां पर जो जीरो टॉलरेंस सरकार की ओर से अपनाई गई थी, चुन चुन कर आतंकवादियों को मारने की हमारी सेना की ओर से, वहां पर फिर पाकिस्तान की कोशिश होगी कि इन तालिबानियों की मदद से वहां पर आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ा दिया जाए। अंतर्राष्ट्रीय ड्रग कारोबार बढ़ने की आशंका, आपको बता दें अफगानिस्तान की जमीन इसके लिए फलती फूलती है और वहां से अंतर्राष्ट्रीय ड्रग कारोबार जिस पर सीधा असर देखा जाएगा और उसका खतरा हिंदुस्तान को प्रभावित करेगा। अफगानिस्तान में भारतीय प्रोजेक्ट रुकने का खतरा, आपको बता दें कि भारी भरकम रकम हिंदुस्तान की ओर से लगाई गई है अफगानिस्तान में। अलग अलग सेक्टर्स में लगातार वहां के विकास कार्यों को लेकर भारत आगे बढ़ता रहा है, लेकिन अब अफगानिस्तान में जो भारतीय प्रोजेक्ट हैं उनके रुकने का खतरा इस वक्त मंडरा रहा है। ऐसे में भारत क्या करेगा आगे, ये अपने आप में बड़ा सवाल है। अफगान में रह रहे भारतीयों की सुरक्षा एक बड़ी चुनौती है। सी सेवनटीन ग्लोब मास्टर इस वक्त उतर चुका है Kabul में, जो वहां पर फंसे हुए भारतीयों को लेकर आ रहा है, लेकिन बहुत सारे भारतीय जो बिजनेस के लिए या अलग अलग सेक्टर में वहां पर काम करते हैं उनके लिए सुरक्षा एक बड़ी चुनौती यहां पर देखने को मिलेगी। हालांकि अफगानिस्तान के जो हिंदू और सिख हैं उनको भारत वापस लाने के लिए भारत सरकार की ओर से खुद हरदीप पुरी मंत्री की ओर से बयान सामने आया है। और देखिए दसवीं बड़ी बात यह है, तालिबान पर अमेरिका का रुख। जिस तरह से अमेरिका ने अपनी सेना को हटाई और उसके बाद वहां पर बदहवासी का आलम, वहां के लोकल नागरिकों के ऊपर अपनी जान को बचाने की जो स्थिति इस वक्त पैदा हो गई है, उसके कारण अमेरिका के ऊपर सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या जमीनी हकीकत को पहचान नहीं पाया अमेरिका, अब आगे वो क्या करेगा, ये अपने आप में महत्वपूर्ण होगा देखना और जानना, और इसके जरिए भी आगे हिंदुस्तान अपनी रणनीति तय करेगा। उधर भारत और अफगानिस्तान की दोस्ती का इतिहास बहुत पुराना है। कहते तो यहां तक हैं कि अफगानिस्तान का कंधार कभी गांधार हुआ करता था और धृतराष्ट्र की पत्नी गांधारी वहीं की थी। आज पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की पुण्यतिथि भी है, तो हम आपको बता दें कि अफगानिस्तान के जिस संसद का निर्माण भारत ने करवाया है उसमें अटल जी के नाम से एक ब्लॉक है। ऐसी और इतनी पुरानी दोस्ती पर लगा है तालिबान का ग्रहण।
भारत और अफगानिस्तान के बीच दूरियां भले ही मीलों में हो, लेकिन दोस्ती में कभी भी कोई दूरी नहीं रही। दोनों पड़ोसी देश हर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर एक दूसरे का समर्थन करते रहे। दोनों देश दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन यानी दक्षेस के सदस्य रहे हैं। सरकार चाहे यू पी ए की रही हो या फिर एन डी ए की, अफगानिस्तान से भारत के रिश्तों पर कोई फर्क नहीं पड़ा। दोस्ती कायम रही, भाईचारा कायम रहा। भारत ने बड़े पैमाने पर अफगानिस्तान में इन्वेस्ट किया।
अफगानिस्तान के हेरात प्रांत में भारत ने सलमा बांध का निर्माण करवाया, जो अफगानिस्तान और भारत की दोस्ती का प्रतीक है। पंद्रह करोड़ डॉलर की लागत से जरांज डेलाराम हाईवे का निर्माण भी भारत के सहयोग से हुआ। भारत ने नब्बे मिलियन डॉलर की लागत से Kabul में संसद का निर्माण करवाया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मौजूदगी में साल दो हज़ार पंद्रह में इसका उद्घाटन हुआ था। भारत ने अफगानिस्तान में स्टोर पैलेस का निर्माण करवाया, जो दो हज़ार सोलह में पूरा हुआ। इसके अलावा ऊर्जा, परिवहन और स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी भारत ने अफगानिस्तान में बड़े पैमाने पर इन्वेस्ट किया है। अफगानिस्तान में भारत के सत्रह सौ से ज्यादा प्रोफेशनल कार्यरत हैं। अफगानिस्तान में तालिबान के कब्जे के बाद स्थिति विकट हो गई है। भारत की चुनौतियां बढ़ गई हैं। जिनके परिवार के लोग अफगानिस्तान में फंसे हैं, उनकी चिंताओं का तो कोई और छोर ही नहीं है।
My family is right now in Afghanistan. They are living over there, and uh, they are also like now under pressure. Uh, mentally they are under pressure. So I can say that I'm sad because of them as well. If I could get visa for them and uh, invite them to India. But I think I will not be able for this because no flights are there available right now.
Afghanistan के जो छात्र भारत में पढ़ने के लिए आए हैं, वे अपने परिवार को लेकर डरे हुए हैं।
I just think to my country and to my for my husband, and sometimes I think I cannot see my husband, I cannot meet my husband in the future.
अब एक बार फिर अफगानिस्तान में तालिबान राज कायम हो जाने के बाद अफगानिस्तान और भारत की दोस्ती के बीच नई चुनौतियां आ गई हैं। सबसे बड़ी चुनौती तो अफगानिस्तान में भारतीय इन्वेस्टमेंट की है, जहां करीब तीन बिलियन डॉलर की परियोजनाएं चल रही हैं। तालिबान राज में ये परियोजनाएं लटक सकती हैं। अफगानिस्तान में भारतीयों की सुरक्षा भी एक बड़ी चुनौती है। खतरा इस बात से भी है कि तालिबान राज में कहीं अलकायदा और I S I S जैसे आतंकी संगठन सर उठाना शुरू न कर दें। अफगानिस्तान में तालिबान राज से कश्मीर में आतंकी गतिविधियां तेज होने की आशंका है।
अफगानिस्तान की स्थिति बहुत खतरनाक मोड़ लिए है। भारत के सामरिक हित अफगानिस्तान के मामले में दांव पर लगे हैं। हमारे हमारे राजदूतों, हमारे नागरिकों की सुरक्षा और उनकी सेफ्टी सबका सब दांव पर लगा है।
हमारे साथ दिक्कत है कि अफगानिस्तान हमारे इमीडिएट पड़ोस में है। हमने बहुत इन्वेस्ट भी किया हो वहां, अगर आप देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर में। मैं मुझे उम्मीद है कि मेरी सरकार इंपॉर्टेंट जो लोग मॉनिटर करते हैं वो इसको गंभीरतापूर्वक लेंगे, क्योंकि इसका इम्प्लीकेशन सिर्फ अफगानिस्तान की हदों तक नहीं होगा, पूरे दक्षिण एशिया में, पूरे इस इलाके में उसका असर होगा। उसके बरक्स हमारी चुनौतियां बहुत होंगी। हमने क्या तैयारियां की है, मैं ये सरकार से आग्रह करूंगा।
उन्नीस सौ छियानवे में अफगानिस्तान पर तालिबान का जब कब्जा हुआ था तब भारत ने अपने राजनयिकों को वापस बुला लिया था। भारत ने कभी भी तालिबान का समर्थन नहीं किया। एक बार फिर अफगानिस्तान पर तालिबान ने कब्जा कर लिया है। अफगानिस्तान एक बार फिर मजहबी कट्टरता और आतंकवाद का नया ठिकाना बनेगा। तालिबान के साइड इफेक्ट एशिया ही नहीं पूरी दुनिया में देखने को मिल सकते हैं। वडोदरा में दिग्विजय पाठक, दिल्ली में अरविंद ओझा के साथ आज तक ब्यूरो।
तालिबान राज ने बढ़ा दी है भारत की चुनौतियां, आगे क्या होगा इस पर रहेगी आज तक की नजर। इसी के साथ शंखनाद में आज के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए आज तक।